Good morning प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उमीद है आप सब अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे तो बच्चों, पिछली दो वीडियो में हम इंगलिश और हिंदी का holiday homework डिसकस कर चुके हैं आज हम डिसकस करेंगे maths का work जो की है ये workbook के pages आपको ये कहां करने हैं? अपनी workbook में ही करने है page number 157, 188, 189, page number 70, page number 78, 50 and 51 तो ये pages हैं जो हम अभी डिसकस करेंगे जो की इनवाली worksheet से related है ये सभी तो हम कर चुके हैं तो चलिए बचो फटाफट शुरू करते हैं ये है बचो page number 7 आपको English और Hindi दोनों में question दिया गया है मैंने blue pen से जो लिखा है वो है English medium में और ये brown से जो लिखा है वो है Hindi medium में तो English medium वाले बच्चे ये वाला answer कर लेंगे और Hindi medium वाले ये वाला सभी pages पर ऐसे ही किया गया है तो चलिए बचो आप फटाफट शुरू कर लेते हैं page number 7 अंशुल and his mother are preparing idlis for breakfast for everyone there are 8 people at home and they want to make 3 big idlis and 7 small idlis for each of them how many big and how many small idlis will they have to make अंशुल के घर पे क्या बन रहा है इडली बन रही है तो बच्चो उनके घर में 8 member है और वो क्या कर रहे हैं सभी के लिए big वाली मतलब बड़े वाली 3-3 idlis बना रहे हैं और छोटे वाली small वाली कितनी बना रहे हैं 7 मतलब जो एक member है वो बड़े वाली 3 idlis लेगा और छोटे वाली 7 लेगा अब आपसे पूछा गया है कुल मिलाकर बड़े वाली कितनी बनानी है और छोटे वाली कितनी बनानी है देखो बच्चो एक member के लिए बड़े वाली 3 कुल कितने member है 8 जब एक member का हमें पता है और 8 का निकालना है तो हम गुना करेंगे जब भी आपको एक का दिया जाता है और जादा के लिए पूछा जाता है तो गुना करना होता है तो कितना आएगा 24 और स्मॉल वाली एक खाएगा 7 कुल member है 8 गुना कर दो आजाएगा आपका अंसर तो इसी तरह आपको लिख देना है इसको number of big idlis 3 multiply 8 number of small idlis 7 multiply 8 आगया आंसर इसी तरह हिंदी में भी लिख देंगे Hindi medium बाले बच्चे अब next question the idli maker can hold 3 idli trays at one time and in each tray 4 big idlis can be kept if we fill the idli maker completely how many big idlis can be prepared at once अब इसमें क्या पूछा गया है इसमें पहले आपको बताया गया है कि जो यह idli maker है उसमें 3 tray है और हर tray में कितनी idlis आती है चार देखो एक, दो, तीन और चार तो आपको बताना है एक बार जब हम इसको भर देंगे तो कितनी idlis बन जाएंगी एक बार में यह तो बड़ा easy है आपको add कर देना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा तो यह तीन ओ ट्रे जब हम इसमें और कौन से तरीके से निकाल सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं, 4, multiply 3, equal to 12, या तो आप plus करके करो, या multiply करके करो, एक ही answer आएगा, है ना, यह 4 है यहाँ पर, कितनी बार आया है, तीन बार, तो चार गुना तीन कर दिया, इसी तरह हिंदी वाले बच्चे, एक समया में बनने वाल इडलियों की संख्या, यह question आपका हो जाएगा, तो यह था, page number 7, अब चलते हैं, next, page number 8 पर, तो बचो, page number 8 पर आपका इसी से related question है, how many times will they have to fill the idli maker to make enough big idlis for everyone, अब आप से पूछा गया है, कि बड़ी इडलियां जिदनी भी बनानी है, वो बनाने के लिए, यह idli maker कितनी बार भरना होगा, तो बचो देखो, एक बार में इसमें कितनी इडलियां बन रही है, 12 है न, अभी हमने देखा, और हमें कुल बड़ी इडलियां कितनी बनानी है, यह हमने पहले वाले में निकाला था, 24 बनानी है, 24 हमें बनानी है, एक बार में बन गई 12, कितनी बार हमें इडली मेकर भरना पड़ा दो बार एक बार में 12 दूसरी बार में भी 12 मतलब हमें 24 जो इडलिया बनानी है उनको 12-12 के ग्रुप में बाटना है क्या करना है बाटना है इसलिए भाग का इस्तिमाल होगा बाटना मतलब किसी चीज़ के भाग कर देना तो कैसे ल डीलीकर को k Brittany को कितनी बार भरना पड़ेगा चोबिस बारा से भाग कर कर दो तर अजाएगा और हमने यह लिए डेख लिया था है ना टो डिवाईट करके आंसर निकलेगा क्योंकि चोबिस को हमें बारा बारा के हिस्सों में बातना है कितने हिससे हुए दो हिस्से हुए, इसी तरह ये हिंदी में लिखा गया है, अब चलते हैं, next question, in each small idli tray, 14 small idlis can be prepared, if the idli stand can hold 4 small idli trays at once, can they make 56 small idlis in one go? तो, अब आपको छोटी idlis के बारे में बताया गया है, क्या बताया गया है, कि उसकी भी trays हैं, ऐसी कितनी tray हैं, चार tray हैं बच्चो, और एक tray में कितनी idlis आती हैं, 14, कितनी आती हैं, 14, इस वाली में कितनी आती थी, बड़े वाली में 4 आती थी हैं, एक में 4, लेकिन इसमें 14 आती है तो उपर वाली ट्रे में भी 14 सब में 14 14 आ जाती है और फिर इसको इडली स्टैंड में इसमें रख कर क्या करते हैं इडली बना लेते हैं तो एक बार में बताओ कितने इडली बन जाएंगी छोटे वाली इनको प्लस कर दो 14 प्लस 14 प्लस 14 सब को जोड़ दो कितना गा 56 तो चलो एक बार किrophak देख लेते हैं कैसे लिखना भी नम्बर ओफ इडली में वं प्लस रख क्ला इडली ट्रे एक रिम जाती हैं फोटीन में अती हैं जाती और आथी रहाव रिए मृत और ओफoons 9 इलिएं यहीर कितनी हैं चार हैं fascinated तो तीन चार टोटल नंबर ओफ इडली इन वन इडली स्टैंड अब पूरे में कितनी आ गई अभी हमने निकाला 56 इनको जोड के निकाला और जोडने के अलावा एक और तरीका है क्या गुना करके एक में आती हैं 14 चार ट्रे हैं गुना कर देंगे तो टोटल आ जाएगा कितनी इडली आ एक बार में बन सकती है कितनी बन सकती है 56 और बताओ अंशुल को कितनी छोटे इडली आ बनानी है 56 ही बनानी है मतलब छोटे वाली इडली तो एक ही बार में बन जाएगी बड़े वाली कितनी बार में बनी थी, दो बार में लेकिन छोटे वाली तो एक ही बार में बन जाएंगी आपसे यही पूछा गया है क्या एक बार में 56 बन जाएंगी तो हाँ बन जाएंगी YES, they can make 56 small idlis in one go तो ये हो गया हमार आंसर और ये हिंदी में लिख देंगे एक छोटी इडली ट्रे में इडलियों की संख्या छोटी इडली ट्रे की संख्या एक इडली स्टैंड में कुल इडलियों की संख्या और फिर लास्ट में लिख देंगे हाँ वे एक ही बार में 56 छोटी इडली बना सकेंगे तो ये हो गया बच्चा आपका पेज नमबर 8 अब चलें नेक्स्ट पेज पर ये क्या है पेज नमबर 50 करेंगे अब इसमें यहाँ पर ये English Medium वाले बच्चों के लिए लिखा गया है और Hindi Medium वाले बच्चे यहाँ से लिख लेंगे ठीक है बच्चों बच्चों मैंने इस पूरे होमबक की एक PDF भी बनाई है आप इसी वीडियो के description बॉक्स में जाकर वो वीडियो वो PDF वहाँ से ले सकते हैं ताकि आप अलाम से उसे देख सके अपना होमबक चेक कर सके आप वीडियो से पहले अपना होमबक करेंगे इस वीडियो से आपको बस चेक करना है और कुछ नहीं समझाया हो तो वो समझना है ठीक है बच्चों चलो अब हम पेज नंबर 50 देख लेते हैं Biscuits दिनकर has a small general store where he sells articles of daily use यह है दिनकर जिसकी एक दुकान है जहाँ पर वो सामान बेचता है वो आटा बिसकीट भी बेचता है और कैसे कुछ तो वो छोटे पैकेट में बेचता है कुछ बड़े पैकेट में बेचता है small packets have six biscuits and big packets have twelve biscuits in each packet तो बच्चों जो small packet है ऐसे क्या है small एक packet में कितने बिसकीट आते है six और जो big biscuit के packet है उनमें एक में आते है twelve तो अभी तक हमने इसमें यही जानकारी हासिल की कि दिनकर आटा बिसकीट भी बेचता है जिसमें कुछ small packet है कुछ big packets है small वाले एक packet में 6 biscuits आएंगे और बड़े वाले में 12 आएंगे अब इसी के base पर आपके लिए question है he bought 200 biscuits and packed 120 of them in small packets how many small packets did he make अब आपको क्या बताना है बच्चों कि उसने कितने biscuit खरीदे है 200 biscuit खरीदे है अब वो उनको कैसे बेचेगा उनको packet में डालेगा और फिर बेचेगा तो उसने क्या किया 200 में से अभी हम यहां देखते है 200 खरीद लिए ठीक है बच्चों उसमें से उसने जो 120 थे न वो किस में डाले छोटे छोटे packet में डाले तो आपको यहीं बताना है कि यह 120 जो है वो कितने packet में आ जाएंगे मतलब आपको 120 packet को छोटे छोटे 6-6 के ग्रूप में बातना है 6-6 के क्यों? क्योंकि एक packet में 6 ही biscuit आते है बातना है मतलब उनको भाग करना है समझ आया हम यहां भाग क्यों करेंगे क्योंकि बच्चों जो 120 बिसकिट हैं उन्हें 6-6 के ग्रूप में 6-6 के packet में बातना है तो कैसे करेंगे number of biscuits to be filled in small packets कितने हैं 120 each small packet has 6 biscuits यह बात हमें यहां बता दी गई थी number of small packets he made तो उसने कितने small packets बनाए 120 को 6 से भाग करोगे आपका उतरा जाएगा कितने बनाए 20 packet बनाए 120 को बाटना है ना तो 120 को 6 से भाग कर देंगे ठीक है बच्चों तो यह है आपका यह वाला question और Hindi medium में भी पढ़ लेते हैं छोटे packet में biscuit की संख्या 120 प्रति एक छोटे packet में 6 biscuit आते हैं उसके द्वारा बनाए गए छोटे packet 120 divided by 6 अंसर आएगा 20 ठीक है अब चलते हैं next question he made big packets with the remaining biscuits अब उसने क्या किया 200 में से 120 तो छोटे packet में डाल दिये अब उसके अलावा कितने बच गए बताओ कितने biscuit बचे 80 बचे तो उसके उन्होंने उसने क्या किया big जो packet थे वो बनाए how many big packets he make बिल्कुल इसी तरह से होगा अब आपको बताना है कितने बड़े packet बनेंगे will there be any biscuit left और बड़े packet बनने के बाद क्या कुछ biscuit बच जाएंगे if yes अगर हाँ तो बताओ कितने कितने biscuit बच जाएंगे देखो अब इसके लिए क्या करना है 200 में से 120 तो यहां चले गए थे है ना बचो अब कितने बचे बताओ 80 बच गए अब 80 को भी हमें क्या करना है भाग करना है उसके भी हिस्से करने है कितने कितने के 12 बारा के क्योंकि एक बड़े packet में 12 बिसकेट आ जाते हैं अब यही बताना है कि यह 12 बारा के कितने कितने ग्रूप बनेंगे तो उसके लिए भी हमें भाग करना है देखो रिमेनिंग बिसकेट 200 में से 120 घटाए हमारे पास अब इतने बिसकेट है इच बिग पैकेट है 12 बिसकेट बड़े पैकेट में कितने बिसकेट आते हैं 12 नमबर ओफ बिग पैकेट ही मेड तो असी को हमें भाग करना है 12 से हमारा उत्तर आएगा 6 कितने बिसकेट के पैकेट बनेंगे बड़े वाले 6 बनेंगे और क्या कुछ बिसकेट बच गए हाँ बच गई है देखो यहाँ पर रिमेंडर बच आया या 0 नहीं आया क्या आया 8 आया मतलब 80 में से 8 तो बच गए है तो यह आप से पूछा गया है तो आप लिख देंगे 8 बिसकेट लेफ्ट हाँ 8 बिसकेट बच गए है ठीके बचो यह यहाँ पर इसे भी पढ़ते हैं बचे हुए बिसकेट 200 माइनस 120 बराबर 80 प्रते एक बड़े बड़े आएगा बचे यहाँ पर क्या आएगा बड़े यह बड़ी गलती से लिख दिया गया है तो आप यहाँ पर लिखेंगे बड़े पैकेट में 12 बिसकेट आते हैं उसके द्वारा बनाए गए बड़े पैकेट तो आप यहाँ से आंसर निकाल देंगे और लिखेंगे हाँ 8 बिसकेट बच गए होंगे ठीक है बचो तो यह हो गए आपका पेज नमबर 50 नेक्सट पेज नमबर 51 यह भी इसी से रिलेटेड है इसे भी पढ़ते हैं What do you think How will he use the remaining loose biscuits आपको क्या लगता है जो पैकेट बच गए है जो पैकेट नहीं, सुरी बच जो बिसकेट बच गए है, उनका वह क्या करेगा Can he make more packets with them, क्या वह उनसे और packet बना सकता है, देखो कितने बचे थे आठ तो हाँ इससे एक छोटा packet बन जाएगा क्योंकि छोटे वाले में कितने आते हैं छे आते हैं आठ से कम तो छे का एक packet बन जाएगा yes he can make a small packet with them हाँ वह उनसे एक छोटा packet बना सकता है तो यह हो गया आपका दिन कर वाले जितने भी questions है वो हो गया है अब यह कुछ extra question है बच्चों इसे भी हम एक बार read कर लेते हैं can you name some liquids which we use more than a liter at a time तो आपको बताना है कोई ऐसा liquid जिसे हम एक बार में एक लीटर से जादा इस्तिमाल कर लेते हैं तो आप पानी लिख सकते हैं पानी को हम एक बार में एक लीटर से जादा बहुत सारे कामों में इस्तिमाल कर लेते हैं next which unit will you use while measuring the length of your thumbnail अपने अंगुठे के नाखुन की लंबाई नापने के लिए आप कौन सी इकाई का इस्तिमाल करेंगे तो आप उसमें किसका इस्तिमाल करेंगे सेंटिमीटर का आप अपना स्केल लेकर उससे नाप के देख भी सकते हैं एक सेंटिमीटर दो से कम ही रहेगा एक क्या स्पास आपका उतर आएगा तो हम सेंटिमीटर लिख देंगे next पच्चो page number 70 अभी हम करेंगे जो की angles के बारे में हैं एंगल समझानते हैं ना जहां दो लाइने मिलती हैं वहां एक एंगल बनता है जो कोर्णर है वहां पर एक एंगल बनता है look carefully and tell which is the biggest angle inside me write before the biggest angle यहां कुछ figure दी गई है आकरितिया दी गई है उसमें आपको बताना है जितने भी angles हैं सबसे बड़ा कौन सा है जैसे यह एक triangle है इसमें तीन एंगल है एक ये एक ये और एक ये आपको इन तीनों में से सबसे बड़े वाला बताना है और उसके वहां आपको बी लिख देना है जैसे यहां पर लिख दिया गया है आप बच्चों अब ये जो चार angle है इन में से आप बताओ सबसे बड़ा कुन सा है ये वाला है देखो ये सबसे जादा खुला हुआ है न ये वाला जो angle है यहां पर आप भी लिख देंगे आपको ध्यान देना है कि जो दो लाइने हैं जिन से angle बन रहा है वो कितनी जादा open है यह सबसे ज़्यादा open है इन में से, तो B लिख दिया, अब next, यहां देखो बच्चों, इसमें है 1, 2, 3, 4, और 5 एंगल, इसमें सबसे बड़ा है, उसके आगे हम B लिख देंगे, आप सब measure करके देखेंगे, और यह है D, जिसमें 1, 2, 3, 4, 5 एंगल है, और सबसे बड़े के आगे भी लिख दिया गया है, तो आप अच्छे से measure करेंगे, देखो यह भी बड़ा लग रहा है, यह भी बड़ा लग रहा है ना, दोनों लग रहे हैं, तो आप एक बार इस वाले question को ज़रूर चेक कर लेंगे, अपने protector से नाप कर, ठीक है बच्छों, और उसके आगे भी लिख देंगे, तो यह हो गया आपका page number 70, अब हम चलते हैं आगे, एक, दो और तीन page हमारे भी रहते हैं, तो बच्छों एक काम करते हैं, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, page number 70 तक, ठीक है, अभी मैं थोड़ी देर में अगली वीडियो बना कर डाल दूँगे, आप वहाँ से बाकी के देख लेंगे, ठीक है, बरना ये वीडियो का फिलम भी हो जाएगी, तो अभी आप यहां तक कर लेंगे, page number 70 तक, हमने कितने किये हैं, हमने कौन-कौन से pages कर लिये, 7-8 कर लिये, और page number 70 भी कर लिया, और 50 और 51 भी कर लिया, ये तीनों रह गए हैं, जिसे अभी थोड़ी देर में करेंगे, ठीक है बचों, तो जब तक आप ये वाले अपने चेक कीजिए, थेंक यू बचों, have a nice day and take care,